जय हिंद दोस्तों, Anil Sir ITI channel से क्या बहुत बहुत स्वागत है। National seeds corporation limited Bharat सरकार की एक मिनी रत्न कंपनी है दोस्तों, जहां पर ITI पास आउट कैंडिडेट्स के लिए टेक्नीशियन के पोस्ट पर परमानेंट रिक्रूटमेंट निकल कर आई हुई है। साथ ही साथ वेरियस पोस्ट पर अन्य कई क्वालिफिकेशन के कैंडिडेट्स के लिए भी रिक्रूटमेंट निकल कर आई हुई है। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। नोटिफिकेशन डाउनलोड करने के लिए Anil Sir ITI website पर जब करियर ऑप्शन पर जाइएगा तो जो भी रिसेंट वैकेंसीज आई हुई हैं, चाहे रेलवे की अप्रेंटिसशिप हो, अन्य कई सारी अप्रेंटिसशिप हो या इधर कई सारी वैकेंसीज हैं जिसकी जानकारी यहाँ पर देखने के लिए आपको मिल जाएंगी। Anil Sir ITI channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। ITI संबंधित जो भी वैकेंसीज होती हैं उसकी अपडेट सबसे पहले आपको यहाँ पर देते रहते हैं, पहले जानकारी मिल जाती है और उसके अकॉर्डिंग आप अपनी तैयारी करते रहते हैं। आप Anil Sir ITI application को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिएगा, जहाँ पर कई सारे एग्जाम से related test series, study materials, question bank, practice set paper आपको देखने के लिए मिल जाता है। जो आपके आपके एग्जाम जो होंगे, जैसे टेक्निकल एग्जाम है, जो भी जैसे यही एग्जाम हो गया उसके या अन्य जो इसरो का एग्जाम है, बार का होगा वैकेंसी या अन्य जिस भी एग्जाम की तैयारी करेंगे IT related, उसकी जो है यहाँ पर कोर्सेज मिल जाए, जा करके चेकआउट कर लीजिएगा। हम बात कर लेते हैं नेशनल सीड्स कॉरपोरेशन लिमिटेड, इसकी वेरियस पोस्ट पर रिक्रूटमेंट है, जिसका ऑनलाइन फॉर्म 26 अक्टूबर से भरना शुरू हो जाएगा। 30 नवंबर तक ये ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे, ठीक है। इसमें देखिए कई सारी पोस्ट हैं। हम जो ITI रिलेटेड पोस्ट है उसकी जानकारी देख लेते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग जो है इसमें देख लीजिएगा। इसमें ITI कैंडिडेट के लिए यहाँ पे 14 और 15 नंबर पोस्ट है, जिसमें इंजीनियरिंग स्टोर के लिए 7 सीट है और यहाँ पर 21 सीट जो है टेक्नीशियन के लिए है। टोटल सभी पोस्ट को मिलाकर के 188 सीटों पर यह रिक्रूटमेंट निकल कर आई हुई है। आपकी पोस्टिंग भारत में जो कई सारे रीजनल ऑफिसेज हैं, कई सारे बिग फॉर्म हैं, उसमें कहीं पर भी आपको पोस्टिंग हो सकती है, तो उसके अकॉर्डिंग आप तैयार रहिएगा। ये देखिए क्वालिफिकेशन की बात पहले कर लेते हैं, क्या क्वालिफिकेशन है। तो देखिए जो टेक्नीशियन ट्रेनिंग का जो पोस्ट है उसमें ITI का fitter trade, electrician, auto electrician, welder, diesel mechanic, tractor mechanic, machine man, blacksmith जैसे ट्रेड्स जो यहाँ पर एलिजिबल हैं मिनिमम 60% मार्क्स के साथ। साथ ही साथ आपके पास एक और डिग्री होनी चाहिए, वो है अप्रेंटिसशिप की डिग्री। ट्रेनिंग एनी इंडस्ट्री, किसी भी इंडस्ट्री में आपके पास है आपके पास अप्रेंटिसशिप की डिग्री, तो यहाँ आप एलिजिबल है, ठीक है। ITI प्लस यहाँ पर एक साल की अप्रेंटिसशिप मांगी गई है। यहाँ पर देखिए ट्रेनिंग इंजीनियरिंग स्टोर में देखिए तो 3 साल का डिप्लोमा मांगा गया है मैकेनिकल एग्रीकल्चर में, या, या आपके पास ITI की डिग्री है fitter, diesel mechanic, tractor mechanic में और एक साल का अप्रेंटिसशिप है तो भी आप यहाँ पर एलिजिबल हैं। आपको देखिए रिक्रूटमेंट आप प्रोसेस पूरा करने के बाद आपका ट्रेनिंग होगा एक साल होगा और उसके बाद आपको परमानेंट के लिए रखा जाएगा, ठीक है। पहले एक साल की ट्रेनिंग होती है, उसके बाद आपको जो है परमानेंट रखा जाता है। चलिए आगे की बात करें यहाँ पर सैलरी का, तो जब आप ट्रेनिंग पीरियड पे रहिएगा तो आपका जो है चौबीस हज़ार छः सौ सोलह रुपये जो है आपका सैलरी मतलब पर मंथ होगा वो भी, ठीक है। और उसके बाद फिर आपको परमानेंट जो है बेसिक जो अलाउंसेस होते हैं वो आप पे लागू किए जाएंगे। वो सभी अलाउंसेस जो है ट्रेनिंग पीरियड कंप्लीट होने के बाद आपको अलाउंसेस लगेंगे। एज की बात करें जो ट्रेनिंग के रूप में होंगे, टेक्नीशियन ट्रेनिंग होगी, जो ट्रेनिंग के पोस्ट पर अप्लाई करिएगा तो मैक्सिमम एज आपका सत्ताईस साल होना चाहिए। एस सी एस टी का पाँच साल, ओबीसी को तीन साल और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट का दस साल तक रिलैक्सेशन मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस की बात कर रहे हैं, मेन सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर जो होगा वो आपका सीबीटी होगा, ठीक है। सीबीटी होने के बाद पहले तो आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, फिर सीबीटी टू में जाएगा तो स्किल टेस्ट होगा। देखिए रिटन टेस्ट होगा सीबीटी के माध्यम से, फिर आपका स्किल टेस्ट होगा। ये आप एक पोस्ट पर सिर्फ एक ही फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, दोबारा नहीं कर सकते हैं। ये पैटर्न देख लीजिए, नब्बे मिनट की आपकी परीक्षा होगी, सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पार्ट वन आपके ट्रेड से सत्तर क्वेश्चन रहेंगे। आप जिस भी ट्रेड से हैं उस ट्रेड का टेक्निकल मजबूत करना चाहते हैं कि नहीं मेरा टेक्निकल सही हो जाए, और जो ट्रेड का क्वेश्चन बैंक और स्टडी मटेरियल्स चाहते हैं तो आज ही Anil sir ITI app download कर लीजिएगा। हमने ट्रेड संबंधित काफ़ी सारे ट्रेड के क्वेश्चन बैंक्स दिए हुए हैं और ट्रेड से रिलेटेड जो है ऑनलाइन टेस्ट भी कराते हैं, प्रैक्टिस सेट कराते हैं, और जा करके ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। बेहतरीन कंटेंट आपको मिल जाएगा, जाके देखिएगा तो चेकआउट कर, कर लीजिएगा एक बार, ठीक है। और नॉन टेक में तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, aptitude, reasoning, current affair, GK, computer से आपके, और लास्ट में इंग्लिश लैंग्वेज से भी रहेगा। हर हर एक क्वेश्चन सही होने पर एक नंबर मिलेंगे, गलती होने पर जीरो पॉइंट टू फाइव मार्क्स काट लिए जाएंगे। मैक्सिमम सौ नंबर का एग्जाम होंगे, पासिंग के लिए आपको पैंतीस मार्क्स कम से कम आपको लाना होगा, ठीक है। आप देख लीजिए, और डिसेबल कैंडिडेट है उसके अकॉर्डिंग ऑनलाइन फॉर्म भरना है। फॉर्म जो है भरने का लिंक छब्बीस तारीख को एक्टिवेट हो जाएगा, तो छब्बीस तारीख से एक बार चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है। और इसमें देखिएगा तो कई सारे कुछ टर्म एंड कंडीशन और भी है, जैसे कि आपको यहाँ पर ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद कम से कम आपको तीन सालों तक रहना होगा। उसके लिए यहाँ पर बॉन्ड भी साइन कराया जाएगा, बीच में छोड़ते हैं तो फिर आपको हो सकता है इतना लौटाना पड़ेगा, तो तीन सालों तक बॉन्ड भी साइन कराया जाएगा, ठीक है। यही जानकारी थी। फॉर्म भरना छब्बीस से शुरू होगा। और ये फीस के बारे में बता दें, एप्लीकेशन फीस क्या है। फॉर्म भरने का फीस जो है पाँच सौ है, पाँच सौ है, जबकि S C S T P W D candidates को पेमेंट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो यही जानकारी थी। हम मिलते हैं अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ। तीस अक्टूबर के पहले फॉर्म का, तीस नवंबर के पहले फॉर्म का अप्लाई कर दीजिएगा और बाईस दिसंबर से हो सकता है कि आपका एग्जाम भी हो, तो इसके अकॉर्डिंग और आप फॉर्म अप्लाई करते हो तैयारी भी कर लीजिएगा। तैयारी के लिए Anil Sir ITI application पर बेहतरीन कंटेंट के साथ आपको मटेरियल्स मिल जाएंगे, आज ही जा करके ज्वाइन कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।